अभी तक हम लोग कॉम्प्लेक्स एनालिसिस वाला वीडियो रिकॉर्ड कर चुके हैं। आपने अगर अब तक ये वाला वीडियो नहीं देखा है जो स्क्रीन पर चल रहा है, top 20 theorems on complex analysis, या कॉम्प्लेक्स एनालिसिस को लेकर जितनी इंपॉर्टेंट थ्योरम थी, जो हमें फीडबैक मिला था, जो सेकेंड सितंबर का जो एग्जाम हुआ था मेल का तीनों शिफ्टों में, उस एग्जाम के फीडबैक रिव्यू के अनुसार जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट थे, इंपॉर्टेंट Theorems थी, जो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज, रिजल्ट्स, फॉर्मूले थे, वो सारे हमने इस टॉप 20 थ्योरम वाले VIDEO LECTURES में कंप्लीट कर लिए थे। कहने का मतलब हमारा कॉम्प्लेक्स एनालिसिस से रिलेटेड जितने भी ग्रेजुएशन की, कहने का मतलब पोस्ट ग्रेजुएशन की अगर हम कहें तो ये ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि एमएससी लेवल के Theorems रिजल्ट पूछे जा रहे हैं और आप बार बार ग्रेजुएट लेवल का पूछ रहे हैं। तो आपको बता दूं, ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट के हिसाब से अगर हम बात करें तो क्वेश्चंस पोस्ट ग्रेजुएट यानी कि एमएससी लेवल के ज़्यादा पूछे जा रहे हैं थ्योरेटिकल, ठीक है ना। तो कॉम्प्लेक्स एनालिसिस को लेकर जितने भी Theorems थे वो सारे हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर लिया था। और आज का जो लेक्चर रहने वाला है, आज हम क्लियर करेंगे Linear Algebra से रिलेटेड। Linear Algebra काफ़ी बड़ी यूनिट है और इसमें बहुत सारे चैप्टर्स होते हैं। और आज पिछले दो दिन से मैंने पूरा रिसर्च कर लिया है, पूरा एनालिसिस कर लिया है, सारा फीडबैक रिव्यू, सारा जितना भी मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है, क्योंकि पेपर तो किसी के पास है नहीं, सब लोग फ़ोन कॉल्स के द्वारा, WhatsApp के द्वारा अपना अपना फीडबैक दे रहे हैं। उसी के अनुसार आ, मैंने आज की जो क्लास आपके लिए तैयार की है, बेहद इंपॉर्टेंट क्लास आज की रहने वाली है। Linear Algebra में जितने भी इंपॉर्टेंट Theorems हैं, रिजल्ट्स हैं, प्रॉपर्टीज है, या फिर उन Theorems की जो एप्लीकेशंस हैं, जहां जहां से क्वेश्चन बन सकते हैं, सारी आज की इस वीडियो में कवर करूंगा मैं। और इस वीडियो के देखने के बाद मैं ये पूरा यकीन से कह सकता हूं कि आपको कोई दूसरा वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं रहेगी। आप, आपके माइंड में जो कंफ्यूजन चल रहा है भाई Linear Algebra में क्या-क्या पढ़ना चाहिए, कौन सी बुक्स पढ़नी चाहिए, कहाँ से नोट्स लेने चाहिए, है ना, आप अब सारा दिमाग आप लोगों ने कहाँ लगा दिया है, नोट्स लेने में, पीडीएफ लेने में, है ना, इधर उधर से किताबें सजेस्ट करने के लिए। अब मैं आपको बता रहा हूँ, इस वीडियो को देखने के बाद आपको Linear Algebra के लिए कोई बुक पढ़ने की आवश्यकता नहीं रहेगी, ठीक है ना। और इस वीडियो में जितने भी मैं टॉप 100 प्लस 100 से ज़्यादा इंपॉर्टेंट थ्योरम आज आपको कराने वाला हूं। 100 Theorems से मेरा मतलब है मैं आपको ऐसे 100 पॉइंट्स बताने वाला हूं, ऐसे 100 रिजल्ट्स, Theorems, प्रॉपर्टीज बताने वाला हूं, जिनको कर, करने के बाद ये सारी इंपॉर्टेंट Theorems रहने वाली है, इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स रहने वाले हैं। और Linear Algebra के अंदर बेसिकली तीन प्रकार के चैप्टर्स हैं, या फिर कहेंगे तीन प्रकार के कॉन्सेप्ट आते हैं हमारे। तो पहला हमारा कॉन्सेप्ट आता है Linear Algebra के अंदर मैट्रिसेस से रिलेटेड, मैट्रिक्स से रिलेटेड।
मैट्रिक्स इसके अंदर आपका क्या क्या आता है, रैंक ऑफ मैट्रिक्स आता है। तो रैंक ऑफ मैट्रिक्स पर बहुत सारे क्वेश्चन बन जाते हैं, इनकी प्रॉपर्टीज के ऊपर क्वेश्चंस बन जाते हैं, ये सारे डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ मैट्रिक्स के अंदर आपको आइगन वैल्यूज और आइगन वेक्टर्स, इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस बनते हैं, इनकी सारी Theorems, सारी प्रॉपर्टीज आज हम डिस्कस करेंगे। साथ के साथ और आगे अगर हम बढ़ते हैं तो इन्हीं के अंदर हम आगे चलते हैं तो हमारे पास एक आता है वेक्टर स्पेस का कॉन्सेप्ट, सॉरी हाँ वेक्टर स्पेस ही आता है। और वेक्टर स्पेस के अंदर हमारे पास बहुत सारे कॉन्सेप्ट क्वेश्चन बनते हैं, वेक्टर स्पेस की प्रॉपर्टीज, वेक्टर वेक्टर स्पेस पर Theorems, फिर वेक्टर सब स्पेस का कॉन्सेप्ट भी इसी के अंदर आता है, इसी के अंदर एक सब स्पेस का कॉन्सेप्ट भी आता है और सब स्पेस पर भी बहुत सारी Theorems है, प्रॉपर्टीज है, वहां से क्वेश्चन बनेंगे। और इसी के अंदर एक कॉन्सेप्ट और इंक्लूड होता है लीनियरली डिपेंडेंट और लीनियरली इंडिपेंडेंट, ठीक है ना। डिपेंडेंट इंडिपेंडेंस के ऊपर भी बहुत सारी Theorems है, प्रॉपर्टीज कह सकते हैं, रिजल्ट्स कह सकते हैं, वो सारे डिस्कस करेंगे हम। और आगे बढ़ते हैं तो एक तो हो गया हमारा मैट्रिक्स का, दूसरा हो गया हमारा वेक्टर स्पेस का, एक तीसरा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट और आता है Linear Algebra के अंदर, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन। लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन या जिसको लीनियर मैपिंग्स भी कहते हैं, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन का कॉन्सेप्ट है एलटी, जिसको हम शॉर्टकट में कहते हैं एलटी, ठीक है ना। एलटी के ऊपर भी बहुत सारे Theorems हैं, रिजल्ट्स हैं, फॉर्मूले सारे डिस्कस करेंगे। कहने का मतलब Linear Algebra में जो जो सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं सभी टॉपिक्स को कवर करेंगे। टॉपिक्स कवर करने से मेरा मतलब इन टॉपिक्स पे जो Theorems बनती हैं, जो रिजल्ट्स बनते हैं, जो प्रॉपर्टीज बनती है, सारे के सारे कवर करेंगे। और इस वीडियो को देखने के बाद आपको Linear Algebra के लिए यहां वहां भटकना नहीं पड़ेगा। मैं आपको इस वीडियो में सारी बातें क्लियर कराऊंगा और साथ के साथ आपको एक पीडीएफ फाइल भी मैं दूंगा जिसमें 100 प्लस पॉइंट्स होंगे, शॉर्ट जैसे हम कह सकते हैं शॉर्ट नोट्स होंगे एक तरीके से, और Theorems हम कह सकते हैं, वो सारे के सारे सारे Linear Algebra में जितने भी इंपॉर्टेंट्स होते हैं 100 प्लस ऐसे रिजल्ट्स, फॉर्मूले, टिप्स या फिर Theorems मैं आज आपको देने वाला हूं। उसको कवर करने के बाद आपको कुछ और देखने की आवश्यकता नहीं रहेगी। और ये सारे का सारा पीडीएफ फाइल हमारा जो ऐप होता है Nitin Sharma Maths, है ना, इस ऐप को अगर आपने डाउनलोड कर लिया तो बहुत अच्छी बात है, और अब तक डाउनलोड नहीं किया तो फटाफट से डाउनलोड कर लीजिए। फ्री पीडीएफ फाइल आपको मिलेगी। और जैसे ही आप ऐप डाउनलोड कर लेंगे, ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको वहां पर बैचेस का बटन मिलेगा। बैचेस के बटन पे क्लिक करते ही वहां पर लिखा आएगा free study material. Free study material पे क्लिक करेंगे तो अब तक जितने भी पीडीएफ फाइल फ्री में है वो सारी आप वहां से ले सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ फाइल को। डाउनलोड करके आप चाहे तो उसका प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं और प्रिंट आउट निकाल के उसको आसानी से पढ़ सकते हैं। और सारी की सारी इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स है, फॉर्मूले सारे मैं ये सिर्फ पीडीएफ फाइल आपको दूंगा नहीं, आपको सारे पॉइंट्स मैं आज इस वीडियो में क्लियर भी कराऊंगा। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, ठीक है ना। आ, कोशिश ये करूंगा सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको यहाँ स्क्रीन पर शो करूं, क्योंकि एक एक पॉइंट्स को अगर मैं लिख लिख के दिखाऊंगा तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा और इस वीडियो को रिकॉर्ड करने में बहुत और अपलोड करने में बहुत समय लगता है, काफी बड़ा वीडियो हो जाता है, फिर संभालने में नहीं आता। और अभी समय कम रह गया तो आ, मेरी कोशिश यही है कि कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा मटेरियल आप तक प्रोवाइड किया जाए। तो सारी की सारी चीज़ें स्क्रीन पर मैं यहाँ पर आपके सामने शो करूंगा। उन हर एक पॉइंट्स को मैं यहाँ पर आपको रीड करके समझाऊंगा। कोशिश करता हूं कि आपको वो सारी बातें क्लियर हो जाए, ठीक है ना। और एक बात और क्लियर मैं आपको करा देता हूं, ये जो सारी बातें आपको मैं आज कराने वाला हूं, ये सारी बातें VIDEO LECTURES में एक बार में क्लियर नहीं होगी। ये बात तो पक्का है कि ये सारी Theorems जो मैं बताने वाला हूं वो एक बार वीडियो देखने से या इस पीडीएफ फाइल को एक बार पढ़ने से कतई पूरी तरीके से क्लियर नहीं होगी। पहली बार आप पढ़ेंगे, पहली बार सुनेंगे, देखेंगे तो 10 से 15% आपको समझ में आएगा, क्योंकि ह्यूमन माइंड होता है धीरे धीरे चीज़ों को अडप्ट करता है, क्योंकि नई चीज़ें आपने शायद पहले नहीं पढ़ी है। आप लोग, अ, dsssb TGT का एग्जाम दे रहे हैं, तो टीजीटी एग्जाम्स के लिए जो मिनिमम क्वालिफिकेशन होती है ग्रेजुएट यानी कि बीएससी और प्लस में आपका बीएड होता है, उस बेस पर एग्जाम आना चाहिए। लेकिन पता नहीं क्या सोचकर उन्होंने एग्जाम पेपर बनाया है, उस बारे में हम डिस्कस नहीं करेंगे, काफ़ी कुछ हो चुका है ना। अभी हमारी कंडीशन के अकॉर्डिंग, कंडीशन जो चल रही है उसके अकॉर्डिंग बात करें तो फिलहाल कंडीशन यही कहती है कि आपको जो आप माहौल बन चुका है उस हिसाब से काम करना चाहिए। और एक बात और बता देता हूं, इलेवन ट्वेल्थ का अगर आपने पढ़ा हुआ है तो अपने आप को कोसे ना कि भाई ये क्या हो गया, मैंने क्या पढ़ लिया, सारा टाइम वेस्ट गया, सारे पैसे खराब गए, ऐसा कुछ नहीं है। पढ़ा हुआ ज्ञान कभी वेस्ट नहीं जाता है, जरूर काम आएगा। अब धीरे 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 रिव्यू आ रहा है कि सुनने में ये भी आ रहा है कि 25 से 30% इलेवन ट्वेल्थ के कॉन्सेप्ट भी आ रहे हैं, ऐसा सुनने में आ रहा है, फीडबैक मिल रहा है। तो अगर आपने इलेवन ट्वेल्थ का पढ़ा हुआ है तो अपने आप को दोष ना दे या पढ़ाने वाले को दोष ना दे हमने क्या पढ़ लिया या क्या पढ़ा दिया। पढ़ा हुआ ज्ञान आपके जरूर काम आएगा। हो सकता है एग्जाम में जो फीमेल वाला एग्जाम है उसमें आपको, अ, 25 से 30 क्वेश्चन इलेवन ट्वेल्थ के देखने को मिल जाए, क्योंकि अभी फोर्थ सितंबर को एग्जाम हुआ है, उसमें फीडबैक मिला है कि सर 15 से 20 क्वेश्चन इलेवन ट्वेल्थ के आए हैं। तो धीरे धीरे जैसे पेपर आते जा रहे हैं तो इलेवन ट्वेल्थ के क्वेश्चंस धीरे धीरे बढ़ते जा रहे हैं। बढ़ते इसलिए जा रहे हैं क्योंकि लोग फीडबैक दे रहे हैं। पहले फीडबैक दिया था कि सर 3-4 क्वेश्चन ही आए और अब फीडबैक ये आ रहा है कि 15 से 20 क्वेश्चन आए। तो अगर आपने इलेवन ट्वेल्थ का पढ़ा हुआ है तो वो जरूर आपके काम आएगा। उनको उस चीज़ों को माइंड से इरेज ना करे, डिलीट ना करे, क्योंकि अगर आप अपने आप को दोष देंगे या पढ़ाने वाले को दोष देंगे तो जो पढ़ा हुआ आपका जो नॉलेज है वो ज्ञान सारा बेकार हो जाएगा। उसको बनाए रखे, थोड़ा संयम रखे, पेशेंस रखे, सारी चीज़ें आपको धीरे धीरे प्रोवाइड करता रहूंगा। ये स्क्रीन पे जो सारी बातें चल रही है सब सारी बातों को मैं क्लियर कराऊंगा और आप पीडीएफ फाइल्स जरूर एक बार डाउनलोड कर लें, क्योंकि VIDEO LECTURES को देखने के बाद आपको चीजें सारी क्लियर नहीं होती है, तो पीडीएफ फाइल आपके पास रहेगी, 24 घंटा आपके पास रहेगी। उसको 2 बार, 3 बार, 4 बार, 8 बार, 10 बार पढ़िए, खूब अच्छे से पढ़िए। एक बात अच्छे से क्लियर कर ली, कर लीजिए, पहली बार में सारी बातें क्लियर नहीं होंगी, 2 बार पढ़िए, 3 बार पढ़िए, 4 बार पढ़िए, चीजें जरूर क्लियर होंगी, ठीक है ना। तो सारी पीडीएफ फाइल आपको मिलते रहेंगी और समय अनुसार मैं धीरे धीरे और भी VIDEO LECTURES आपके लाता रहूंगा। और बार बार मुझे फोन करके या मुझे WhatsApp पे मैसेज करके आप मुझे डिस्टर्ब करेंगे तो मैं अपने काम में नहीं कर पाऊंगा, आगे जो काम मुझे करना है उसको नहीं कर पाऊंगा। आप एक बात सोच के देखिए, अगर मैं फ़ोन लेके बैठ जाऊंगा और आप बार बार आपके फ़ोन ही अटेंड करता रहूंगा, आपके WhatsApp पे आपको रिप्लाई करता रहूंगा, तो फिर मैं आगे आने वाला काम कैसे कर पाऊंगा। इसलिए मैंने उस चीज के लिए थोड़ी देर के लिए स्टॉप कर दिया। कल से मैं किसी का फोन नहीं उठा रहा हूँ, किसी के WhatsApp पर रिप्लाई नहीं कर रहा हूँ। उसका रीजन ये है क्योंकि मुझे आगे आपके लिए कुछ काम करना है, आपके लिए नए वीडियो बनाने हैं, आपके लिए नया स्टडी मटेरियल तैयार करना है, है ना। तो अगर मैं आपके फोन कॉल्स का जवाब देता रहूंगा, आपके वीडियोस, आपके WhatsApp पर रिप्लाई करता रहूंगा, तो जो मुझे मेन काम जो आपके लिए करना है वो मैं नहीं कर पाऊंगा। थोड़ा बुरे मानने वाले कोई बात नहीं है, थोड़ा कंडीशंस को समझिए, आपके लिए और बेहतर प्रयास किया जा रहा है और बेहतर चीजें आपको दी जा रही है। तो अकॉर्डिंग टू कंडीशंस पेशेंस बनाए रखिए, धीरे धीरे सारी चीजें आपको मिलती रहेगी। और आज की क्लास में Linear Algebra को पूरा कंप्लीट कर दूंगा, ये मैं आपको वादा करता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद, इस पीडीएफ फाइल को लेने के बाद आपको कुछ और Linear Algebra के बारे में रिसर्च करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, यहां वहां भटकना नहीं पड़ेगा। इस एक वीडियो से, इस एक पीडीएफ फाइल से linear algebra, Linear Algebra को तसल्ली से बैठ के बार बार पढ़िए, बहुत काम की चीज बता रहा हूं। और पिछला वीडियो जो मैंने बनाया था कॉम्प्लेक्स एनालिसिस का, टॉप ट्वेंटी थ्योरम जो दी थी, वो सुनने में आया है कि जो फोर्थ सितंबर को एग्जाम हुआ है वो वहां पर काम आई है चीजें, वो आपके लिए फायदेमंद रही है। तो जो फीमेल एग्जाम्स है उनके लिए ये वीडियो बहुत फायदेमंद होने वाला है। ये दोनों VIDEO LECTURES आप जरूर देखिएगा, ठीक है ना, आज वाला भी और ये, ये कॉम्प्लेक्स एनालिसिस वाला भी, ठीक है ना। और एक हमने कॉम्प्लेक्स एनालिसिस चैप्टर 37 पढ़ाया हुआ है, लगभग डेढ़ दो घंटे का वीडियो, वो वीडियो भी जरूर आप देख लेना। तो ये सारी चीजें जो मैं बता रहा हूँ, ऐप डाउनलोड करने का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप ऐप को डाउनलोड कर लीजिए या गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। अब काफी बातें हो चुकी है, अब पढ़ाई का काम करते हैं, ठीक है। धीरे धीरे सारे कॉन्सेप्ट मैं क्लियर कराऊंगा आपके, तो पेशेंस बनाए रखिए, सारी चीजें आपको समय अनुसार मिलती रहेंगी। आप सिर्फ अपना सारा ध्यान पढ़ने पे रखिए। और कुछ लोग नेगेटिव कमेंट कर रहे हैं या फिर कुछ नेगेटिव ये बातें फैला रहे हैं कि पेपर देने की जरूरत नहीं है, पेपर मत दीजिए, कोई फायदा नहीं है जाने का। आप किसी की नेगेटिव बातों पर ध्यान ना, ना दें, सिर्फ अपना फोकस पढ़ाई पर रखिए। जो अब तक पढ़ा हुआ है वो आपका सारा काम आएगा, कहीं ना कहीं जरूर काम आएगा, और आप जो पढ़ाया जा रहा है वो भी आपके सारे काम आने वाले बातें हैं, ठीक है। तो इधर उधर ना भटकें, सिर्फ अपने पढ़ाई पर फोकस रखें, ठीक है। नेगेटिव बातों जो इधर उधर से हो रही है, और मैंने देखा है पिछला वीडियो बनाने के बाद सब लोग चैट पर उतर आए हैं ना, एक दूसरे का चैट का रिप्लाई कर रहे हैं, हंसी मजाक कर रहे हैं, ये वो इधर, इन सब बातों पर ध्यान देने की जरूरत नहीं है। अपना ध्यान चैट से हटाइए और स्टडी मटेरियल पे लगाइए, वो आपके लिए फायदेमंद रहेगा। चैट करने के लिए बहुत सा समय मिलेगा आपको, यहाँ वहां दुनिया भर के WhatsApp ग्रुप बना रखे हैं, आजकल तो यूट्यूब पर भी लंबे लंबे कमेंट आने लगे हैं ना, एक कमेंट कोई व्यक्ति कर देता है उसके पीछे पड़ जाते हैं सारे, उसका रिप्लाई देने लगे रहते हैं। वहां से अच्छा रहेगा कि आप अपना फोकस पढ़ाई पे लगाइए, ठीक है। चलिए अब शुरुआत करते हैं, काफी बातें हो चुकी है। देखिए स्क्रीन पर आपको जो भी सारी बातें दिख रही है, मैं सारी बातों को यहां पर समझाऊंगा, कोशिश करूंगा अपनी तरीके से बेहतर से बेहतर चीज आपको दे पाऊं।
और पीडीएफ फाइल में आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी। वीडियो को लेक्चर्स को दो से तीन बार देखिएगा, पीडीएफ फाइल को तीन चार बार पढ़िएगा, धीरे धीरे चीजें आपको समझ में आने लगेंगी। आपके माइंड में रट्टा मारने की जरूरत नहीं है कि एक एक लाइन को रट्टा मार लिया, ऐसे नहीं है। चीजों को दो से तीन बार पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं एग्जाम में जो पूछा जाएगा क्वेश्चन वहां तक आप पहुंच पाएंगे। और एक बार क्वेश्चन तक पहुंच गए कि पूछना क्या चाह रहा है और पीछे का पढ़ा आपके पढ़ा हुआ है तो आप वहां से उसको कनेक्ट कर लेंगे और आंसर दे पाएंगे। चलिए, सबसे पहला कॉन्सेप्ट है रैंक ऑफ मैट्रिक्स। अब देखिए रैंक ऑफ मैट्रिक्स की डेफिनेशन हल्का सा बताऊंगा आपको, फिर उसके बाद इसके ऊपर जो प्रॉपर्टीज है और धीरे धीरे इसके बाद जो Theorems है वो सारी चीजें मैं आपके सामने लेने वाला हूं। कोई भी अगर मैट्रिक्स होती है आपके पास एम बाई एन ऑर्डर की, ठीक है, एम बाई एन ऑर्डर की कोई आपकी मैट्रिक्स है तो उस मैट्रिक्स की जो रैंक है एक पॉजिटिव इंटीजर आर कहलाता है। A positive integer r is said to be the rank of the matrix A having order m by n if it it has at least non zero minor of order r। देखिए रैंक निकालने के लिए हमारे पास इक्विलिनियर फॉर्म होती है, मैट्रिक्स की रैंक निकालने के डिफरेंट डिफरेंट तरीके होते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स वैल्यू, आइगन वैल्यूज, वहां से भी हम लोग पता लगाते हैं, इक्विलिनियर फॉर्म से पता लगाते हैं, number of non zero rows count करके फिर पता लगाते हैं भाई कितनी नॉन जीरो रोज है, वहां से रैंक पता लगाते हैं। इसके अलावा शॉर्टकट में डेफिनेशन बताई जाए तो कोई भी अगर आपके पास मैट्रिक्स है एम बाई एन ऑर्डर की तो उसके अंदर कोई पॉजिटिव इंटीजर आर है, वो कहलाता है rank of the matrix if the matrix A जो इसकी हम बात कर रहे हैं it has at least one non zero minor. Minor क्या होता है, किसी भी एलिमेंट का जब हम माइनर निकालते हैं तो उस रो को उस एली और उस कॉलम को डिलीट कर देते हैं, जो बच जाता है वो माइनर होता है, और वो माइनर जिस ऑर्डर का होगा वो उस मैट्रिक्स की रैंक कहलाएगी। सिंपल सी डेफिनेशन है, इसको ज्यादा गहराई से समझने की जरूरत नहीं है, बस इस बात को समझना है कि रैंक होती क्या है। अब इससे ज्यादा डेफिनेशन से कहीं ज्यादा इंपॉर्टेंट इसकी जो प्रॉपर्टीज मैं आप बताने वाला हूं, ये सारे अपने आप में एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन बन के आपके सामने आएंगे, आपको बस इनको पकड़ना है, पहचानना है। दो ते, दो से तीन बार पढ़ेंगे तो चीजें आपको समझ में आएगी। देखिए properties of rank of matrix की मैं बात कर रहा हूं तो rank of a non rank of a zero matrix A is defined to be zero. अगर आपके पास कोई जीरो मैट्रिक्स है और आपसे क्वेश्चन बनकर आ जाए तो जीरो मैट्रिक्स की अगर रैंक आपसे पूछी जाए तो उसकी रैंक क्या रहने वाली है, जीरो रहने वाली है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फॉर ए नॉन जीरो, अब नॉन जीरो की बात करेंगे, जीरो मैट्रिक्स की तो रैंक जीरो हमने बताई दी है। जब नॉन जीरो मैट्रिक्स की रैंक की हम बात करते हैं अगर तो नॉन जीरो मैट्रिक्स है तो उसका ऑर्डर एम बाई एन है। अब एम और एन इक्वल हो जाएंगे तो वो स्क्वायर मैट्रिक्स वाला केस बन जाएगा, उसकी बातें भी हम डिस्कस करेंगे। अगर मैट्रिक्स स्क्वायर हो जाती है तो उसकी रैंक किस प्रकार से डिफाइन करेंगे या फिर किस प्रकार से रिजल्ट्स बनेंगे स्क्वायर मैट्रिक्स, वो भी सारे डिस्कस करेंगे। पहले हम बात करते हैं non zero m by n order, की रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स की हम बात कर रहे हैं। तो इसमें बताया जा रहा है कि जो मैट्रिक्स की रैंक रहने वाली है, ये प्रॉपर्टी है, रिजल्ट है, काम आ सकता है। Zero greater, zero less than rank of A less than equal to minimum of m comma n, यानी कि जो ऑर्डर एम बाई एन है और एम और n, number of rows number of columns, उन दोनों में से एम और एन में से जो मिनिमम होगा उसके इक्वल या उससे छोटा होगा, जीरो से बड़ा होगा, क्योंकि हम लोग रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स की बात कर रहे हैं, एम बाई एन ऑर्डर की बात कर रहे हैं, नॉन जीरो मैट्रिक्स की बात कर रहे हैं, तो इसका जो रैंक है वो जीरो से तो बड़ा होगा लेकिन मिनिमम होगा किसका, एम और एन दोनों में से जो मिनिमम रहेगा उसके इक्वल रहने वाला है। फॉर एग्जाम्पल थ्री बाई टू की मैट्रिक्स है तो इसकी जो रैंक है वो टू या टू के टू या टू से छोटी रहेगी, थ्री नहीं होगी, थ्री से बड़ी नहीं होगी। ये बात को ऐसे समझना है आपको, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नंबर पॉइंट नंबर थ्री पर आते हैं। ये सारे पॉइंट्स हंड्रेड प्लस पॉइंट्स रहेंगे, हंड्रेड प्लस रिजल्ट्स रहेंगे, हंड्रेड प्लस Theorems के एक तरीके से थ्योरम आप इनको समझ सकते हैं। इनसे बाहर कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, जो सारा बता रहा हूं सारा काम का मटेरियल है, दिमाग में अच्छे से फिट कर लो इसको, ठीक है। आगे देखिए पॉइंट नंबर थर्ड की बात कर रहे हैं, for a zero for a square matrix. मैंने बोला था जब एम और एन इक्वल हो जाएंगे तो स्क्वायर मैट्रिक्स वाला केस बनेगा, और उस केस में क्या कहें, कहा जाएगा, for a square matrix A of order N, square matrix है तो एन ऑर्डर की कहलाएगी, क्योंकि यहां पर एम और एन बराबर है तो हमने इसको नाम दे दिया एन, है ना। Square matrix of order N, square matrix of order two, square matrix of order three, इस प्रकार से क्वेश्चन आएंगे। Then rank of A is equal to N, तो रैंक जो रहेगी स्क्वायर मैट्रिक्स की वो एन रहेगी, मतलब जिस ऑर्डर की स्क्वायर मैट्रिक्स है उतनी ही उसकी रैंक रहेगी। कब कब रहेगी? If A is non singular. Non singular से मतलब उसका determinant not equal to zero रहने वाला है, इस केस की बात की जा रही है। और दूसरी बात कहा जा रहा है रैंक ऑफ ए मतलब उस स्क्वायर मैट्रिक्स की जो रैंक है इज लेस देन एन, उसके ऑर्डर से कम रहेगी। कब रहेगी, कौन से केस में रहेगी? जब वो मैट्रिक्स क्या रहेगी, सिंगुलर रहेगी, मतलब उसका डिटरमिनेंट जीरो रहेगा, उस केस की बात कर रहा है, ठीक है। उम्मीद करता हूं ये तीनों के तीनों पॉइंट्स आपको क्लियर हो गए होंगे। पॉइंट नंबर चार पर आते हैं, rank of matrix A is equal to rank of the matrix transpose, मतलब किसी मैट्रिक्स की रैंक और उस मैट्रिक्स के ट्रांसपोज लेने पर जो मैट्रिक्स बनेगी उसकी रैंक दोनों की बराबर रहेगी। ये बड़ा ही कमाल का रिजल्ट है, कहीं ना कहीं काम आ सकता है आपके, ठीक है। नंबर फाइव में आते हैं, let A be a matrix of order M by K, एक मैट्रिक्स जिसका ऑर्डर एम बाई के है, बी मैट्रिक्स जिसका ऑर्डर के बाई एन है, क्योंकि जब A matrix M by K है, दूसरी के बी मैट्रिक्स के बाई एन है, तो उनका मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है, क्योंकि उसका जो नंबर ऑफ कॉलम के है और बी मैट्रिक्स का नंबर ऑफ रोज के है, तो इसका मतलब मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है। तो ए बी मैट्रिक्स बनेगी, उसका ऑर्डर क्या रहेगा, एम बाई एन रहेगा, क्योंकि के तो कॉमन हो जाएगा, तो एम बाई एन रहेगा ए बी मैट्रिक्स का ऑर्डर। अब प्रोडक्ट ऑफ टू मैट्रिक्स बन गई यहां पर, अब उसमें रैंक पर क्या रिजल्ट निकलेगा, क्या फॉर्मूला बनेगा, क्या प्रॉपर्टी बनेगी, क्या थ्योरम बनेगी, ये समझिएगा। कहा जा रहा है zero less than rank of A B, A B की रैंक जीरो से बड़ी रहेगी, बट लेस देन और equal to minimum of rank of A comma rank of B, यानी कि जीरो से तो बड़ी होगी लेकिन किसके इक्वल होगी या फिर किससे कम हो सकती है। जो मैट्रिक्स ए और बी है उन दोनों की जो मिनिमम रैंक रहेगी, चाहे ए की रैंक मिनिमम आए या बी की रैंक मिनिमम आए, दोनों में जिसकी रैंक मिनिमम रहेगी उसके बराबर या उससे कम रहेगी। उम्मीद करता हूं ये पांचों पॉइंट्स आपको क्लियर होंगे। पहला पेज सारा आपको क्लियर हो गया होगा।
ठीक है ना। अब देखिए, अब यही सारी बातें मैं लिखकर बताता तो मुझे इसी, इसी एक पेज को समझाने में पूरे 15 से 20 मिनट खराब हो जाते, ठीक है ना। तो मैं कोशिश करूंगा कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा मटेरियल आपको मिल जाए। तो ये पहला पेज क्लियर हो गया होगा। अब नेक्स्ट पेज पर मैं आपको लेके चलता हूं, चलिएगा। पॉइंट नंबर फाइव सिक्स में आते हैं। पॉइंट नंबर 6 देखिए क्या कह रहा है, if A and B are two square matrices of same order, A और बी दो मैट्रिक्स, अगर मान लें उनका ऑर्डर सेम आ जाता है, पीछे ऑर्डर डिफरेंट था पिछले पॉइंट नंबर 5 में, अब पॉइंट नंबर 6 में मान लेते हैं ऑर्डर सेम आ जाए, तब क्या कहानी रहेगी। And A is non singular और ए उनमें से कोई नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स हो जाए, then rank of A B किसके बराबर रहेगी भैया, रैंक ऑफ बी के बराबर रहेगी। कब? दोनों की, आ, दोनों की मैट्रिक्स का ऑर्डर बराबर है। ए यहां पर क्या बताई जा रही है, नॉन सिंगुलर बताई जा रही है, नॉन सिंगुलर है ए, उस केस के अंदर रैंक ऑफ ए बी क्या रहने वाला है, रैंक ऑफ बी के बराबर रहने वाला है। तो ये देखिए ऐसे सर्कल के पॉइंट से दो से तीन बार पढ़ेंगे तब कहानी समझ में आएगी। अब rank of A B rank of B के बराबर है, इसको याद कैसे रखें, क्योंकि यहां पे जिक्र किसका चला है, ए नॉन सिंगुलर का, तो ए को बाहर करो, बच क्या गया बी, तो रैंक ऑफ बी के बराबर रहेगा। ऐसे याद रखो चीजों को, है ना। अब इस पर रिसर्च करने की आवश्यकता नहीं है ये क्यों हो रहा है, अब ये समय जानने का नहीं है ये क्यों हुआ, क्योंकि इसमें क्यों के पीछे भागेंगे तो फिर पूरा पूरा दो तीन दिन खराब कर लोगे आप, अभी समय नहीं है। क्यों जानने की बजाय, कैसे जानने की बजाय क्या है उसको जाने आप फिलहाल, ये बेटर रहेगा आपके पास, ठीक है ना। पॉइंट नंबर 7 में आते हैं, if A and B be two square matrices of same order and B is non singular then rank of A B is equal to rank of A. अब देखिए पॉइंट नंबर 6 पढ़ रहा था, पॉइंट नंबर 7 पढ़ने के बाद पॉइंट नंबर 6 भी क्लियर हो गया। देखा, पॉइंट 6 पढ़ा, बातें थोड़ी कंफ्यूज करी, लेकिन जैसे ही पॉइंट 7 पढ़ा दोनों ने आपस में कॉम्बिनेशन बना लिया दोनों पॉइंट्स ने, और एक बात पक्की क्लियर होगी, अगर बी का जिक्र चल रहा है तो बी को बाहर कर दो, rank of A B rank of A के बराबर आ जाएगा। ऐसे चीजों को समझेंगे, 2 से 3 बार पढ़ेंगे तो चीजें आपके माइंड में छप जाएगी, और फिर वहां से एग्जाम में आपको रिकॉल करना है क्या जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है वो आपका पहला कुछ पढ़ा हुआ है या नहीं। एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन इजी, एग्जाम का पेपर डिफिकल्ट और इजी किस बात पर डिपेंड करता है? डिपेंड ये करता है कि हमारा पढ़ा हुआ आया कि नहीं आया। अगर आपका पढ़ा हुआ पेपर में आ रहा है इसका मतलब पेपर इजी आया, और आपका पढ़ा हुआ नहीं आया तो हम कहते हैं पेपर टफ आया। तो पेपर टफ नहीं है, चीजें वो आई जो हमने नहीं पढ़ी हुई है, है ना। तो चीजें अगर पढ़ के जाएंगे, थोड़ा और गहराई से और चीजें जानेंगे तो आपके लिए चीजें आसान हो जाएंगी। पॉइंट नंबर 8 में आता है, if A and B are two square matrices of same order then rank of A B not equal to rank of B A. देखा कमाल की बात, ए बी और ए बी की रैंक बी ए की, मतलब ए बी हम जानते हैं कि ए और बी दो मैट्रिक्स होती है, तो A product of A B not equal to product of B A, लेकिन कहीं कहीं केस में बराबर भी हो जाता है। तो ये डिपेंड करता है कि हम रैंक की अगर बात कर रहे हैं तो वो रैंक में भी वही चीजों को रिलेट कीजिएगा, rank of A B not equal to rank of B A रहने वाला है, ठीक है।
अब देखिए पॉइंट नंबर नाइन, ए कोई मैट्रिक्स है n by n, rank of A is equal to one. देखिए अब ये मैट्रिक्स को लिखने का तरीका बदल दिया गया। अगर मैं इसको ऐसा कह दूं, पॉइंट नंबर नाइन में मैं ऐसे कह दूं A is a square matrix of order n, तो बात वही रहने वाली है, है ना। चीजों को यहाँ पे एलिमेंट फॉर्म में बताया गया। Then rank of A is equal to n if and only if A is non singular. Non singular, देखिए अब ये पॉइंट नंबर जो नाइन है ना, पीछे पॉइंट नंबर पढ़ के आए थे, पॉइंट नंबर शायद चौथा था या पांचवा था, मुझे अब ध्यान नहीं आ रहा, पीछे पॉइंट पड़ा है वहीं से कनेक्ट है। नॉन सिंगुलर है तो उसी के ऑर्डर के बराबर, सिंगुलर होता तो लेस देन एन होता, पीछे पढ़ा है ना अभी। तो मैंने बोला दो से तीन बार पढ़ोगे तो चीजें पहले की पढ़ी हुई भी आपस में कनेक्ट होने लगेगी, और जब कनेक्ट होने लगेगी तो चीजें आपको क्लियर होने लगेंगी, सीधी सी बात है, ठीक है। पेन पेपर ले अपने पास लेके बैठिएगा, जब भी आप इस चीजों को पढ़ रहे हैं तो पेन पेपर अपने पास रखिएगा, हल्के हल्के नोट्स बनाए, हाईलाइट कर ले हर एक पॉइंट्स को, क्योंकि एक पढ़ा हुआ पॉइंट्स, पढ़ी हुई स्टेप्स, पढ़ा हुआ रिजल्ट आने वाले किसी ना किसी रिजल्ट के साथ कनेक्ट होता है, और जब ये कनेक्शन आपको समझ में आने लगा तो चीजें आपको समझ में आने लगेगी, सीधी सी बात है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। The rank of a matrix remains invariant under any elementary row operation as well as column operation. भाई कह रहा है कि रैंक ऑफ मैट्रिक्स पे कोई फर्क नहीं पड़ता, चाहे आप कॉलम ऑपरेशंस करके मैं डिफाइन करने चाह रहे हैं रैंक को, या फिर रो ऑपरेशन डिफाइन करके जाना चाह रहे हैं। सेम डिटरमिनेंट वाला केस होता है, डिटरमिनेंट जब हम फाइंड आउट करते हैं तो चाहे रो के अलोंग करें या कॉलम के अलोंग करें, कोई फर्क नहीं पड़ता, डिटरमिनेंट सेम आंसर देता है। ऐसा ही बात रैंक के साथ है, चीजों को रिलेट करके पढ़ो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। If a matrix A be a row equivalent to a row echelon matrix having n non-zero rows, then rank of A is equal to R। भाई देखो, मैंने बोला था कि मैट्रिक्स की रैंक निकालने के लिए इक्लोन फॉर्म पढ़ते हैं, तो इक्लोन फॉर्म में इक्लोन रो निकलती है, इक्लोन कॉलम निकलते हैं, तो ये कॉन्सेप्ट वहीं से रिलेटेड है। अगर इक्लोन रो से आर निकल के आ रहा है तो वहीं से उस मैट्रिक्स की रैंक भी आर रहने वाली है, ये बात बताई जा रही है यहाँ पर, है ना। जैसे मैंने बोला था कि इक्लोनियन फॉर्म में हम क्या करते हैं, number of non zero rows पता करते हैं, तो number of non zero rows ही यहाँ पर इक्लोनियन रोज के बारे में चर्चा चल रही है ना। तो जितनी number of non zero rows होती है, मैंने बोला था, वहीं पर मैट्रिक्स की रैंक डिफाइन हो जाती है। तो यहाँ पर एन इक्लोनियन रोज बन रही है तो मैट्रिक्स की रैंक एन रहने वाली, आर बन रही है तो यहाँ पर आर रहने वाली है, सीधा सा कॉन्सेप्ट है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं ये वाला पेज आपको क्लियर होगा। मैं आपको नेक्स्ट पेज नंबर थर्ड पे लेके चल रहा हूं। आज सारे पंद्रह सोलह जितने भी पेज हैं सारे समझाऊंगा आपको, और सभी पेजेस का पीडीएफ फाइल आपको मिल जाएगा। Nitin Sharma Maths ऐप को डाउनलोड आप करेंगे तो वहां से पीडीएफ फाइल मिलेगी, अपने आप पास रखिए पीडीएफ फाइल का, चाहे प्रिंट आउट निकालिए, कैसे भी निकालिए, पढ़िए चीजों को बार बार, है ना। और इस वीडियो को पढ़ने के बाद, देखने के बाद आपको कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं है Linear Algebra में। माइंड से चिंता हटा देंगे, स्ट्रेस हटा देना कि Linear Algebra में अब और क्या पढ़ना है। इस वीडियो के बाद कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आपकी मर्जी है।
पॉइंट पेज नंबर थर्ड पर आते हैं। The rank of a real skew symmetric matrix can not be one. कहने का मतलब कोई अगर आपके पास real skew symmetric skew symmetric matrix आप जानते हैं ना क्या होती है, लेकिन यहाँ पर सारे के सारे कंपोनेंट जो हैं, एलिमेंट जो रियल की बात की जाती है, तो उसकी रैंक कभी भी वन नहीं होगी। अगला point, if the rank of real symmetric matrix be one then diagonal element of the matrix can not be all zero. सारे एलिमेंट्स जीरो नहीं होंगे। हमने एक बात पढ़ी थी कि स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स जो होती है रियल के केस में, वहां पर डायगोनल एलिमेंट जीरो होते हैं। अब ये कह रहा है अगर वन नहीं है तो सारे डायगोनल एलिमेंट जीरो नहीं होंगे, ऐसे समझ के याद रखो। अगला point, if a an M by N matrix A is said to be full row rank of, मतलब कोई एम बाई एन की मैट्रिक्स है तो उसको फुल रो एम, मतलब रो पर बात चलने वाली सारी फुल रो रैंक एम कहेंगे if rows are linearly independent. अगर ये पॉइंट क्लियर नहीं हुआ तो अगला पॉइंट पढ़ूंगा, उससे क्लियर होगा। सुनिए अगला पॉइंट क्या है। If A be the matrix of M by N, यानी कि N M by N matrix है तो उसको फुल कॉलम मैट्रिक्स कहेंगे और उसकी रैंक एन कहेंगे। कब? If its column are linearly independent. कहने का मतलब कॉलम इंडिपेंडेंट है तो उसका रैंक एन और रो इंडिपेंडेंट है तो उसका रो रैंक एम, क्योंकि एम बाई एन मैट्रिक्स हम डिफाइन कर रहे हैं यहां पर, चीजों को समझें। दोनों को पॉइंट नंबर 14 पॉइंट नंबर 15 को कनेक्ट करना, रिलेट करना, कि चीजें क्लियर हो जाएंगी। अगला पॉइंट देखिए, if A and B are two n rowed square, n rowed मतलब दोनों की दोनों मैट्रिक्स स्क्वायर मैट्रिक्स है, दोनों की दोनों मैट्रिक्स की ऑर्डर एन है, then rank of A B. देखिए ये रिजल्ट है, ये थ्योरम है एक तरीके से, और ये न्यूमेरिकल भी बन जाता है, न्यूमेरिकल बन सकता है। यहाँ पे किसी एक चार चीजें, कोई एक चीजें निकालनी हो, तीन चीजें गिवन है तो अननोन एक निकाला जा सकता है। अब rank of A B greater than equal to rank of A plus rank of B minus N. N क्या चीज है? उन दोनों मैट्रिक्स का ऑर्डर, ठीक है। अगला point, A theta. A theta से मतलब है हर्मिशियन मैट्रिक्स का जिक्र चल रहा है। ए थीटा हर्मिशियन मैट्रिक्स को कहते हैं। किसी मैट्रिक्स का कॉन्जुगेट लेते हैं, कॉन्जुगेट्स मतलब उसके सभी एलिमेंट्स का कॉन्जुगेट लेते हैं, मतलब कि अगर एलिमेंट्स कॉम्प्लेक्स फॉर्म में आते हैं तो कॉन्जुगेट लेने से जो इमेजिनरी पार्ट होता है उसका साइन चेंज कर देते हैं। तो कॉन्जुगेट लेने पर जो ट्रांसपोज लिया जाता है, जो मैट्रिक्स बनती है उसको ए थीटा यानी कि हर्मिशियन मैट्रिक्स के नाम से कहते हैं। तो ए थीटा अगर आपके पास कोई है आपके पास, then rank of A theta is equal to rank of A and rank of A into A theta is equal to rank of A. दोनों के प्रोडक्ट का अगर यानी कि ए और ए थीटा का प्रोडक्ट बनाए, उस प्रोडक्ट से जो मैट्रिक्स बनेगी उसका रैंक ए रैंक के बराबर, मैट्रिक्स ए की जो रैंक है उसी के बराबर रहेगा। ये पॉइंट 17 पॉइंट काम आ सकता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट नजर आ रहा है, ठीक है। सारी बातें क्लियर होगी। नेक्स्ट पेज पर मैं आपके चल, लेके चलता हूं, नेक्स्ट पेज पर आते हैं।
Some important theorems on matrices. अभी हमने सारी प्रॉपर्टीज पढ़ी हैं रैंक से रिलेटेड, ये सारी एक तरीके से Theorems थी, मैंने इनको पॉइंट्स बना दिया था। अब जितने भी सारे पॉइंट्स पढ़े हैं ये सारे के सारे हमारे काम के थे, यहां से क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेंगे, बता रहा हूं। आज के वीडियो में मैं 100 प्लस जितने पॉइंट्स बताऊंगा, अगर Linear Algebra से क्वेश्चन आते हैं तो यहां से अगर 10 से 15 क्वेश्चन एग्जाम में आए तो गारंटी के साथ यहां से 8 से 10 क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेंगे, चाहे वो किसी भी फॉर्मेट में मिले, डायरेक्ट बनकर आए या थोड़ा घुमा फिरा कर आपस में मिक्स होके आए, मिलेंगे जरूर आपको, पक्का बता रहा हूं। इस वीडियो को तैयार करने में बहुत मेहनत की है, रिसर्च करी है, पिछले 1 से 2 दिन में पूरा समय लगा दिया मैंने इस वीडियो को तैयार करने में, आपके लिए बेहद फायदेमंद रहेगा। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो लाइक जरूर कर देना, क्योंकि इतनी मेहनत से चीजें तैयार हो रही है तो एक लाइक तो आपका बनता है। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लेना और बेल आइकन का बटन दबा देना ताकि नोटिफिकेशन मिल जाए आपको जब भी कोई नया वीडियो आएगा, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। अब तो आप बेल आइकन दबा ही लेना, बता रहा हूं, सब्सक्राइब कर लेना। अच्छा जी, अब Theorems की बात करते हैं जो मैट्रिक्स के ऊपर बनकर आती है। देखिए पहला पॉइंट, अगर पहला पॉइंट मतलब पहली थ्योरम बता रहा हूं इस कॉन्सेप्ट के लिए, है ना। अगर ए कोई मैट्रिक्स है एम बाई एन ऑर्डर की, मतलब स्क्वायर मैट्रिक्स हो गई, then the following two statements are true. तो कुछ ऐसी बातें हैं जो हमेशा ट्रू होगी अगर ये वाली कंडीशन है, ए कोई मैट्रिक्स है M by N, N by N, N rowed या एन कॉलम मैट्रिक्स हम इसको कह सकते हैं। पहला point, A is invertible and product of A B is equal to O. O से मतलब नल मैट्रिक्स होगी यहां पर। For some N by N matrix B, then अब बी यहां पर कोई मैट्रिक्स देखिए, हमने तो एक ही चर्चा करी थी, बी कहां से आएगा, बी कोई दूसरी मैट्रिक्स हो सकती है, then बी भी आपकी नल मैट्रिक्स रहेगी, ये बता रहा है। अगर प्रोडक्ट नल आ रहा है तो बी भी आपकी नल मैट्रिक्स रहेगी। Second point, A is not invertible. अगर ए इन्वर्टेबल नहीं है तो क्या करेंगे, पहले पॉइंट में तो कहा इन्वर्टेबल है, दूसरे पॉइंट में कह रहा है अगर इन्वर्टेबल ना हो तो, अब A is not invertible then there exist an N by N matrix B, ऐसी मैट्रिक्स एग्जिस्ट करेगी कि प्रोडक्ट तो नल मैट्रिक्स होगा लेकिन B not equal to null matrix, B null matrix नहीं होगा, इन्वर्टेबल नहीं है तो not equal to null matrix, invertible है तो B equal to null matrix. ऐसे याद रखो वो चीजों को, ठीक है। Point number second, A be square matrix of order n then the following statements are equivalent. अगर ए कोई स्क्वायर मैट्रिक्स है ऑर्डर एन की तो कुछ और बातें आपके लिए निकल कर, लेकिन ये नई थ्योरम एक तरीके से क्या क्या बातें आ रही है। पहला point, A has right inverse, A के पास राइट इनवर्स होगा, रैंक ऑफ ए एन होगी, rank A has left inverse. देखिए लेफ्ट इनवर्स राइट इनवर्स भी कुछ कंसेप्ट होते हैं, ये आप डिटेल में पढ़ेंगे तब जानेंगे कि लेफ्ट इनवर्स क्या होता है, राइट इनवर्स क्या होता है।
And A has inverse. देखिए जब लेफ्ट इनवर्स राइट इनवर्स दोनों एग्जिस्ट कर रहे हैं और दोनों इक्वल आ रहा है, तो वो इनवर्स जो एग्जिस्ट करेगा मैट्रिक्स का वो उसी लेफ्ट इनवर्स के बराबर उसी राइट इनवर्स के बराबर होने वाला है। ये कंडीशन है, डिटेल में कभी पढ़ने का समय अभी तो फिलहाल है नहीं, फिलहाल इतना याद रखो उसका लेफ्ट इनवर्स भी निकलेगा राइट भी निकलेगा, दोनों बराबर भी होंगे तो उसका इनवर्स भी निकलेगा वहां पर, ठीक है। और रैंक उसकी एन मैट्रिक्स के ऑर्डर, उस स्क्वायर मैट्रिक्स का जो ऑर्डर है एन उसी के बराबर रहेगी। अब देखिए इतनी बातें, ये चार पॉइंट मैंने पढ़े, इससे आपने क्या सीखा? इससे आपने ये सीखा कि जो मैट्रिक्स है वो नॉन सिंगुलर है भैया, क्योंकि हमने बोला था कि उस कोई स्क्वायर मैट्रिक्स होती है आपकी। अब इन चार पॉइंट से एक नया पॉइंट निकाल के ला रहा हूं मैं, अभी कहां से लेके आएंगे नया पॉइंट, पीछे सीख कर आए हैं। कोई स्क्वायर मैट्रिक्स ऑर्डर एन है तो अगर वो उसका इनवर्स एग्जिस्ट कर रहा है, उसकी रैंक उसी ऑर्डर के बराबर आ रही है, इसका मतलब वो मैट्रिक्स नॉन सिंगुलर है। आई बात समझ में? अगर कोई स्क्वायर मैट्रिक्स है उसकी रैंक उसी ऑर्डर के बराबर आ रही है तो इसका मतलब वो मैट्रिक्स नॉन सिंगुलर है भैया, और उसकी रैंक छोटी आ रही है उसके ऑर्डर से तो मैट्रिक्स सिंगुलर है। समझ में आई ना बात? चलिए नेक्स्ट पेज पर लेके जा रहा हूं। अब देखिए मैंने बोला था मैं आइगन वैल्यूज से भी क्वेश्चन कराऊंगा आपको, क्योंकि Linear Algebra के अंदर मैट्रिक्स, रैंक ऑफ मैट्रिक्स और इसी के अंदर एक आइगन वैल्यूज, आई करेक्ट, जिसको हम कैरेक्टरिस्टिक्स वैल्यूज, कैरेक्टरिस्टिक वेक्टर्स कहते हैं, eigen values, eigen vectors, characteristic equations बनाते हैं। तो ये सारे की सारी बातें सारे काम की हैं। देखो अब आइगन वैल्यूज में जितने भी पॉइंट्स बताऊंगा सारे आपके कहीं ना कहीं काम आएंगे। Theorems on eigen values and eigen vectors. पहला पॉइंट आता है, अगर ए नो सिंगुलर मैट्रिक्स है, zero is an eigen value of A. अगर आपके पास ए मैट्रिक्स सिंगुलर है तो जीरो उसका आइगन वैल्यू जरूर होगा, ये बात याद रखिएगा। अगर फिर से पढ़ रहा हूं, ए कोई सिंगुलर मैट्रिक्स आपको दे दी जाए तो उस सिंगुलर मैट्रिक्स का आइगन वैल्यू जीरो होगा, ये बात दिमाग में रखिएगा। अब उल्टा भी आ सकता है, कैसे? The eigen value of a matrix is zero then A कैसी मैट्रिक्स होगी? सिंगुलर, ठीक है। Point number second, the eigen value of a diagonal matrix are its diagonal elements. Eigen value जो होती है डायगोनल मैट्रिक्स की वो उसके डायगोनल एलिमेंट्स ही होते हैं। Next point, if lambda be eigen value of a non singular matrix A, तो लैम्डा इनवर्स भी आइगन वैल्यूज होगा किसका? ए इनवर्स का। लैम्डा ए का है तो लैम्डा इनवर्स ए इनवर्स का होगा। लैम्डा आइगन वैल्यू है नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स ए का, तो लैम्डा की पावर माइनस एम भी एक आइगन वैल्यूज होगी ए की पावर माइनस एम का। दोनों को रिलेट कर लेना, समझ में आ जाएगा। Next point, A and P be both n by n matrices and P be non singular, then A and P inverse A P have the same eigen values. ये तो एक तरीके से रिजल्ट बन गया भैया। कैसे याद रखेंगे? P इनवर्स P आपस में कैंसिल कर लेंगे, बचेगा क्या? A ही बचेगा है। अब यहां पर P की जगह Q भी आ सकता है, B भी आ सकता है, तो आपस में कनेक्ट करके समझो। A P inverse A P ये आपस में ओवरऑल बनाएंगे क्या, ए ही बनेंगे, क्योंकि पी इनवर्स तो पी एक दूसरे के एंटी होते हैं, तो उन दोनों का जो आइगन वैल्यूज है सेम रहने वाली है। ध्यान रखना, ए कैसी मैट्रिक्स है, पी कैसी मैट्रिक्स है, एन बाई एन ऑर्डर की मैट्रिक्स है, ठीक है ना। और नॉन सिंगुलर भी चर्चा चल रही है, नॉन सिंगुलर भी पॉइंट को हाईलाइट कर लेना। नेक्स्ट देखिए, two eigen value, two eigen vectors of a square matrix A over a field F corresponding to distinct eigenvalues of A are linearly independent. ये बात जरूर काम की है, डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट की बात आएगी। तो ये कहा जा रहा है कि दो आइगन वेक्टर अगर आपके पास है किसी मैट्रिक्स पर ओवर द फील्ड एफ, मतलब उस, उस फील्ड एफ का मतलब है उस मैट्रिक्स में जो एलिमेंट आएंगे उस फील्ड से आएंगे, वो फील्ड कॉम्प्लेक्स हो सकता है, वो फील्ड रियल हो सकता है, इस प्रकार से चीजों को समझे आप। कोरस्पॉन्डिंग डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज, दो डिफरेंट आइगन वैल्यूज के कोरस्पॉन्डिंग दो डिफरेंट आइगन वेक्टर्स बन रहे हैं, तो लीनियरली क्या रहेंगे, इंडिपेंडेंट रहेंगे आपके, ठीक है। चलिए आपको नेक्स्ट पेज पर लेकर चलता हूं, सारी बातें क्लियर कराएंगे, सारे बहुत सारे पॉइंट्स हैं आइगन वैल्यूज आइगन वेक्टर्स पर तो बहुत सारी Theorems बनती हैं, तो सारे पॉइंट बताऊंगा आपको, शायद ही कोई ऐसा पॉइंट है जो मैं नहीं बता पाऊंगा, सारे मैंने ढूंढ के रिसर्च करके लिए आपके लिए नोट्स बनाए, बेहद काम के हैं आपके सारे पॉइंट, आपके कोई ना कोई पॉइंट जरूर एग्जाम में आपको जरूर देखने को मिलेगा, दो से तीन बार जरूर पढ़ लेना इनको। नेक्स्ट देखिए, if x1, x2, x3 be three eigenvectors of a square matrix A over the field F corresponding three distinct eigenvalues lambda 1, lambda 2, lambda 3, जो पीछे पड़ा है उसमें दो थे, अब इसमें तीन आ गए। देन लैम्डा 1, वो देखिए अब पॉइंट नंबर जो पीछे पढ़ कर आए हैं सिक्स और पॉइंट नंबर सेवन दोनों एक ही बात है, वहां पर दो की बात चल रही है, यहाँ पे तीन की बात आ गई। अब मैं इसी बात को एक जनरल वे में बताना चाह रहा हूं। पॉइंट नंबर एट के अंदर eigen vector vectors of n by n matrix A over the field F corresponding eigenvalues lambda belongs to F to corresponding null vectors form a vector space over a the sub, uh, subspace of V N over F। मतलब जितने भी आइगन वेक्टर्स बनने वाले हैं उस वेक्टर स्पेस के अंडर में, तो वो सब स्पेस रहेंगे वी एन ओवर एफ के अंदर। अब ये सारे सारे पॉइंट जो ऊपर नीचे पड़े हैं आपस में जुड़े हुए हैं, रिलेट करके समझ लेना। मैं इस पॉइंट को फिर से पढ़ रहा हूं। अगर आपके पास द आइगन वेक्टर्स हैं, कोई इसके मैट्रिक्स है एन बाई एन ऑर्डर की, कोई फील्ड ओवर द फील्ड मतलब जिस फील्ड से एलिमेंट लिए जा रहे हैं, कोरस्पॉन्डिंग आइगन वैल्यूज है उस फील्ड लैम्डा है over the field F, corresponding to with null vectors, null vectors मतलब वो वेक्टर जो बनने वाले हैं, नल वेक्टर जो बनेंगे वो नॉन, नॉन जीरो एलिमेंट्स के ऊपर बनने वाले हैं वहां पर, ठीक है ना, नॉन जीरो रोज के ऊपर। फॉर्म में वेक्टर से वो सारे वेक्टर स्पेस बनाएंगे, और वेक्टर स्पेस के अभी आगे इसके ऊपर प्रॉपर्टीज हम पढ़ेंगे next, over the subspace of V N over F. Next point, the eigen value of a real symmetric matrix are real. Eigen value जो बनेंगी रियल सिमेट्रिक मैट्रिक्स की वो सारी की सारी रियल रहेंगी। नेक्स्ट पॉइंट, आइगन वैल्यू जो देखिए पॉइंट नंबर नाइन अभी पढ़ा है और पॉइंट नंबर टेन जो पढ़ रहा हूं दोनों आपस में रिलेटेड है। कैसे? पॉइंट नंबर टेन देखो, The eigen values of real symmetric matrix are zero और प्योरली इमेजिनरी। अगर सिमेट्रिक मैट्रिक्स की बात करें तो आइगन वैल्यूज रियल रहेंगी, जबकि स्क्यू सिमेट्रिक में जीरो होंगी या फिर प्योरली इमेजिनरी रहेंगी। ऐसे चीजों को याद रखना, मतलब कॉम्प्लेक्स फॉर्म में आएंगी, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, each eigen value of a real orthogonal matrix has unit modulus. अगर आइगन वैल्यूज जो होती है ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स की वो यूनिट मॉडुलस बनाती है यहां पर, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, if lambda not equal to zero be eigen value of real orthogonal matrix then one upon lambda is eigen values of A, मतलब उसका इनवर्स, उसका रेसिप्रोकल भी उसका आइगन वैल्यूज रहेगा। ये बात आपस में रिलेट करके समझना। पॉइंट नंबर 11, पॉइंट नंबर 12 का दो से तीन बार पढ़ना, फिर चीजें याद रहेंगी। नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। If S be a real skew symmetric matrix of order n and X be an eigen vector, X यहाँ पर आइगन वेक्टर को डिनोट कर रहा है, eigen vector of S with eigenvalues, uh, lambda, then x is also eigenvector of eigenvector x किसका और किसका भी होगा, ये कह रहा है। I N यहाँ पर आइडेंटिटी मैट्रिक्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, identity matrix of order n, जैसे I three होगी, आई फाइव, आई फोर होगी, आई टू होगी, है ना। I N plus S उस मैट्रिक्स का inverse, I N minus S with eigen values one minus lambda upon one plus lambda. इस रिजल्ट को याद रखना, ये थोड़ा पेपर में चेंज होके आ सकता है। One minus lambda upon one plus lambda कह रहा है, है ना, तो ये उल्टा पुल्टा आ जाए, one plus lambda one upon lambda one minus lambda, तो इसको वापस एक बार थोड़ा माइंड में क्लियर कर लेना, one minus lambda upon one plus lambda होगा। और पेपर में हो सकता है लैम्डा की वैल्यू दे दे आपको टू थ्री फोर एक्सेट्रा, तो यहाँ पर इसको चेंज कर लेना, इस रिजल्ट फॉर्मूला इंपुट कर लेना। नेक्स्ट देखिए, if lambda be an eigenvalue of n by n matrix A, then lambda की power m is an eigenvalues of A की पावर m, वो पीछे पड़ा था वही रिजल्ट यहाँ पर कनेक्ट हुआ है, वेयर m कोई पॉजिटिव इंटीजर होगा और लैम्डा की पावर टू हो सकती है, लैम्डा की पावर थ्री हो सकती है, इस प्रकार से। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट कह रहा है if lambda be an eigenvalue of a real symmetric matrix then one modulus of one minus lambda upon one plus lambda is equal to one रहने वाला है। M be an orthogonal matrix with determinant is equal to minus one. अगर m कोई ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स है, डिटरमिनेंट माइनस वन आ रहा है, then minus one is eigen values होगा उस मैट्रिक्स का। If M be a three by three orthogonal matrix with determinant of M is equal to one, then M is I. अब देखिए वो ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स होती है, उसका डिटरमिनेंट या तो वन होता है या माइनस वन होता है, और वो दोनों के दोनों उसकी आइगन वैल्यूज कहलाएंगे, ये बात को दिमाग में रखना। If two और no more eigen values are equal, it may or may not be possible to linearly independent eigen vector corresponding to equal roots. अगर दो और दो से अधिक आइगन वैल्यूज इक्वल हो जाए तो ये बात की कोई गारंटी नहीं है, मे मे और नॉट भी पॉसिबल हो सकता है कि उसके कोरस्पॉन्डिंग टू आइगन वेक्टर्स बनेंगे, वो इक्वल हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं, ठीक है।
और लीनियरली इंडिपेंडेंट हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं, और इक्वल रूट्स बना भी सकते हैं, नहीं बना सकते। लीनियरली इंडिपेंडेंट होंगे या नहीं होंगे ये कोई पक्का नहीं पता, ये बात का मे और मे नोट भी वाली बात आ रही है, ठीक है। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। If two, uh, if A and B are, A and B are square invertible matrices of same order, then A B and B have same eigenvalues. A और B अगर इन्वर्टेबल मैट्रिक्स है तो उसी केस में A B और B A की सेम आइगन वैल्यूज होंगी, इस बात को याद रखना, अगर इन्वर्टेबल है तो, अदरवाइज नहीं। नेक्स्ट देखिए, आइगन वैल्यू जो है हर्मिशियन मैट्रिक्स और ऑल रियल, हर्मिशियन मैट्रिक्स है तो उसकी आइगन वैल्यू सारी रियल होंगी। आइगन वैल्यू जो उसकी हर्मिशियन मैट्रिक्स और आइदर जीरो और प्योरली, प्योरली इमेजिनरी, पीछे पड़ा था रिजल्ट ये वही है, बस थोड़ा अलग फॉर्मेट में बता दिया गया, क्लियर कट में चीजें वही रहने वाली है ना। तो लास्ट के तीनों पॉइंट बड़े इंपॉर्टेंट हैं, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। चलिए अभी तक तो हमने क्या क्या क्लियर किया है कि मैट्रिक्स की रैंक के ऊपर Theorems, पॉइंट्स, रिजल्ट सारे डिस्कस किए हैं, रैंक ऑफ मैट्रिक्स के ऊपर डिस्कस किए हैं, फिर आइगन वैल्यूज और आइगन वेक्टर्स के ऊपर बहुत कमाल की चीजें हमने, मतलब इस वीडियो लेक्चर्स का वन थर्ड चीजें हमने क्लियर कर ली हैं। तीन भागों में इस क्लास को मैं कवर करने वाला हूं। पहले भाग में हमने, अ, matrix, rank of matrix, eigen values, eigen vector से कनेक्टेड किया है। अब सेकंड पार्ट स्टार्ट कर रहे हैं, इसमें हम vector space, vector subspace, linearly dependent, independent vectors के बारे में डिस्कस करेंगे। और लास्ट में जो तीसरा पार्ट हमारा रहेगा उसमें हम डिस्कस करेंगे लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन, लीनियर मैपिंग के। ओवरऑल पूरी यूनिट में आज इस वीडियो में कवर कर दूंगा आपके, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, Theorems ऑन वेक्टर स्पेस की बात कर रहे हैं। वेक्टर स्पेस क्या होता है ये मैंने बहुत बार बता चुका हूं, अब सीधी Theorems से बात करेंगे, है ना। In a vector space V over the field F, पहला point zero alpha is equal to theta for all alpha belongs to vector space, C theta is equal to C theta for all. देखिए अब ये जीरो तो कोई एलिमेंट होगा, आ, कम, आ, कहां से, आ, ओवर द फील्ड एफ से, और अल्फा यहां पे स्केलर से लिया जा रहा है, तो zero alpha is equal to theta होगा for alpha belongs to V, G C theta is equal to theta होगा for all C belongs to F, minus one into alpha is equal to minus alpha होगा for all alpha belongs to V, one जो है यहां पर आइडेंटिटी एलिमेंट होगा इन द फील्ड एफ के अंदर, ठीक है। अच्छा जी, नेक्स्ट यहां पर आ रहा है, अ, क्या कहा जा रहा है, हाँ point number four, C alpha is equal to theta where C either is equal to zero और alpha is equal to theta. तो ये चारों के चारों पॉइंट आपको समझ लेने हैं अच्छे से कि कहीं ना कहीं आपस में कनेक्ट होने वाले हैं। ध्यान रखना अल्फा मतलब जो स्केलर कंपोनेंट है वो फील्ड से आएंगे, जो वेक्टर कंपोनेंट्स है वो वेक्टर स्पेस से आएंगे, तो ऐसा समझ के चीजों को याद रखना है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट मैं आपको सबस्पेस की Theorems बताने वाला हूं जो आपके काम आने वाली है। सबस्पेस की Theorems ज्यादा काम की इंपॉर्टेंट है। सबस्पेस की थ्योरम मैं दो प्रकार से कराऊंगा। पहले तो सिंपल डेफिनेशंस पर जो वही कोई वेक्टर स्पेस होता है, कोई सब स्पेस होता है, उस पर आपस में क्या कनेक्शन बनता है, दो सब स्पेस पर क्या Theorems बन सकती है, वेक्टर स्पेस सब स्पेस में क्या कनेक्शन बन सकता है वो बताऊंगा। फिर आगे हम लीनियर डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट पढ़ेंगे, डायमेंशंस पढ़ेंगे, बेसिस पढ़ेंगे, बेसिस भी पढ़ेंगे, डायमेंशंस भी पढ़ेंगे, उनके ऊपर Theorems बनेंगी, वो आपस में रिजल्ट बनाएंगे। फिर अलग से Theorems और बताऊंगा आपको सब स्पेस के ऊपर जो कि डायमेंशंस और लीनियर डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट वेक्टर्स पर काम करेंगे। ठीक है, पहले सब स्पेस के ऊपर बात करते हैं। The intersection of two subspaces of a vector space over the field F is a subspace. Intersection भी सबस्पेस बनाएगा। The union of two subspace of vector space is over the field F is not in general subspace of V. मतलब इंटरसेक्शन तो बनाएगा लेकिन यूनियन ये जनरली बनाता नहीं है, ये जरूरी नहीं है यूनियन बनाएगा, इंटरसेक्शन तो बनाएगा। If U and W be two subspaces of a vector space V over the field F, then union U union of U and V, है ना, is subspace of V. Condition बताएगा, इंटरसेक्शन तो बनाएगा बनाएगा, लेकिन यूनियन बना सकता है नहीं बना सकता। लेकिन कब बनाएगा? If and only if U subset of V और V, so U subset of W और W सबसेट ऑफ V, यानी कि दो अगर सबस्पेस है आपके पास तो उनका इंटरसेक्शन तो सबस्पेस होगा, यूनियन नहीं हो सकता। लेकिन हो सकता है किस केस में, अगर वो एक दूसरे के सबस्पेस हो, यानी कि सबसेट हो, प्रॉपर सबसेट हो। आगे, आगे देखो, let U and W be two subspaces of vector space over the field F of vector space V over the field F, then linear combination linear sum of U plus V is a subspace. Linear sum होगा मतलब इंटरसेक्शन होगा और लीनियर सम होगा। The subspace U plus W is smallest subspace. U plus W जो बनेगा वो सबस्पेस तो बनेगा, लेकिन भैया वो स्मॉलेस्ट सबस्पेस होगा किसका, V का, कंटेन करेगा दोनों को, U को भी और W को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पेज पर मैं आपको लेके चल रहा हूं Theorems of linearly dependent and independent. Linearly dependent और इंडिपेंडेंट जो वेक्टर्स बनते हैं उनके ऊपर भी थ्योरम बनती है, रिजल्ट्स बनते हैं, प्रॉपर्टीज बनती है जो क्वेश्चन में एग्जाम में पूछे जाते हैं। और ये वीडियो मैं बार बार वो बता रहा हूं, इस वीडियो को अच्छे से पूरा देखना बता रहा हूं, सारे थ्योरम सारे रिजल्ट्स को अच्छे से पढ़ना, इसके बाद कुछ और नहीं पढ़ना पड़ेगा आपको। पहला point, a superset of a linearly, मतलब कोई linear dependent set, linear dependent set है उससे बड़ा कोई सेट बनाए, सुपर सेट मतलब उससे ज्यादा वो एलिमेंट तो रखे रखे, उससे फालतू एलिमेंट भी रखे। A superset of linearly dependent set of vectors in the vector space over the field F is linearly dependent. कोई अगर आपके पास वेक्टर स्पेस बना रहा है उससे सुपर सेट हम लेंगे तो वो लीनियरली डिपेंडेंट बनाएगा। A subset of linearly independent vectors, uh, vectors in a vector space is linearly independent. Subset होगा लीनियरली इंडिपेंडेंट का इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट का सुपरसेट लेंगे तो डिपेंडेंट। ठीक है, मतलब डिपेंडेंट है उससे बड़ा लेंगे तो वो डिपेंडेंट बनेगा, इंडिपेंडेंट है उससे छोटा ले लेंगे तो वो इंडिपेंडेंट ही होगा। नेक्स्ट देखो, a set of vector containing all null vector theta. और पीछे हमने एक वेक्टर देखे, अब मैं आपको पीछे अभी करवा के लेके आया था Theorems ऑन वेक्टर स्पेस। अगर आपको वहां पे थीटा पे अगर प्रॉब्लम आ रही थी कि मैंने बताया था अल्फा जो है वो फील्ड एफ से आएगा, बीटा फील्ड एफ से आएगा, कांस्टेंट जो होते हैं one two three minus one zero वगैरह ये सब फील्ड से आएंगे। अभी थीटा क्या था, मैंने बोला थीटा वेक्टर से निकल कर आता है, तो यहाँ पे थीटा देखो नल वेक्टर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। A set of vectors containing the null vector theta in the vector space V over the field F is linearly dependent. Theta null vectors को डिपेंड कर रहा है ओवर द वेक्टर, जो नल वेक्टर थीटा है ये वेक्टर स्पेस से रहा है, ठीक है। तो ये कहा जा रहा है कि सेट ऑफ, अब मैंने बोला सारी चीजें आपस में कनेक्ट करेंगे तो समझ में आएगा, पीछे कोई बात समझ में नहीं आई है तो आने वाले पॉइंट से, कॉन्सेप्ट से वो चीजें कनेक्ट हो जाएंगी आपकी। A null, a set of vector containing the null vector theta in the vector space V or the field F is linearly dependent बनाएगा। सेट ऑफ वेक्टर जो कि नल नल वेक्टर को कनेक्ट करेगा वो डिपेंडेंट बनाएगा। A set of vectors of a single non-zero vector alpha in the vector space of the field is linearly independent बनाएगा, यानी कि नल वेक्टर थीटा डिपेंडेंट बनाएगा और जो नॉन जीरो वेक्टर्स बनाएगा अल्फा वो बनाएगा इंडिपेंडेंट। और इसी चीज को जनरल वे में पढ़ते हैं पॉइंट नंबर फाइव के अंदर। Is set of vector alpha one, alpha two, alpha n, जो वेक्टर्स का सेट बनेगा over the field F linearly dependent बनेगा। कब बनेगा? देन लीनियरली इंडिपेंडेंट है तब क्या होगा? Then at least one of the vector of the set can be express as a linear combination of the remaining vectors. पहले देखिए लीनियर इंडिपेंडेंट में कंडीशन तो होती है कि अगर चार वेक्टर लीनियर इंडिपेंडेंट है तो उनमें किसी एक वेक्टर को बाकी तीन वेक्टर के लीनियर कॉम्बिनेशन में लिख सकते हैं। तो उसी प्रकार ये alpha one, alpha two, n alpha, alpha n तक एन वेक्टर्स है आपके पास, तो लीनियर इंडिपेंडेंट बनाएंगे तो उनमें किसी एक वेक्टर को बाकी अदर वेक्टर्स के लीनियर कॉम्बिनेशन, जैसे v one, v two, v three है, है ना, तो we one को हम लिख सकते हैं a v two plus b v three, है ना, मतलब एक वेक्टर को बाकी वेक्टर के लीनियर कॉम्बिनेशन में लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट पेज पर मैं आपको लेके चलता हूं। इफ एस कोई सेट है, alpha one, alpha two, alpha n linearly independent बना रहे हैं, सेट जनरेट इंडिपेंडेंट सेट है, जनरेटर मतलब इन वेक्टर से एक नया वेक्टर स्पेस जनरेट हो रहा है over the vector space V, then number, then no proper subset of S can be spanning the set of V। मतलब ये कहना चाह रहा है अगर आपके पास अल्फा वन, अल्फा टू, एन को लीनियर इंडिपेंडेंट बन रहा है आपके पास, देखिए इंडिपेंडेंट का जिक्र हुआ यहाँ पर, जो कि एक वेक्टर स्पेस वी को जनरेट कर रहे हैं सारे के सारे अल्फा वन अल्फा टू, तो वहां पर कोई भी ऐसा प्रॉपर सबसेट नहीं होगा, no proper subset of S, जो कि उनको लीनियर स्पैन करेगा, उसके लीनियर कॉम्बिनेशंस को बनाएगा, लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट्स को बनाएगा। ये कह रहा है कोई प्रॉपर सबसेट नहीं होगा जो कि लीनियर स्पैन बनाएगा, लीनियर कॉम्बिनेशन बनाएगा, लीनियरली इंडिपेंडेंट वेक्टर्स बनाएगा। समझ में आई बात आपको? नेक्स्ट पॉइंट देखिए, an infinite set S x1 x2 x3 dot dot xn linearly independent है if every finite set S is linearly independent, otherwise S is linearly independent। मतलब अगर कोई लीनियर इंडिपेंडेंट है तो उसका फाइनाइट सेट क्या होगा आपका, डिपेंडेंट होगा, अदरवाइज S कैसा रहेगा, इंडिपेंडेंट रहेगा। मतलब कोई लीनियर इंडिपेंडेंट सेट है तो उससे जो सबसेट बनेगा ना आपका फाइनाइट, वो इंडिपेंडेंट रहेगा, अगर नहीं रह रहा तो वो जो एस है वो डिपेंडेंट रहेगा आपका। चलिए अब हमने बेसिस की बात करी थी, लीनियर स्पैन की बात करी थी, लीनियर कॉम्बिनेशन की बात करी थी, तो बेसिस और डायमेंशन भी कॉन्सेप्ट निकल कर आते हैं linear algebra के अंदर, और यहाँ से भी कुछ प्रॉपर्टीज हैं, कुछ रिजल्ट्स हैं, थ्योरम वो भी हम कर लेते हैं क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन देखे गए हैं। देखिएगा पहला number point, there exist a basis, एक ऐसी बेसिस एग्जिस्ट करेगी किसके लिए, कहां, कब, for every finite dimensional vector space. अगर कोई वेक्टर स्पेस जिसकी डायमेंशन फाइनाइट है, जैसे टू डायमेंशनल वेक्टर स्पेस है, थ्री डायमेंशनल वेक्टर स्पेस, ये सारे फाइनाइट डायमेंशनल वेक्टर स्पेस है, तो इसके पास एक बेसिस जरूर बनेगी आपके पास। बेसिस बनेगी मतलब लीनियर इंडिपेंडेंट वेक्टर्स बनेंगे, लीनियर कॉम्बिनेशन बनेगी। समझ में आई बात आपको? Next point, any two bases of a finite dimensional vector space we have same number of vectors. Okay, next point generalize way में करते हैं। Alpha one alpha two alpha n be a basis of a finite dimensional vector space V over the field F, then any set of linearly independent vectors contain at most n vectors. अगर आपके पास alpha one alpha two n basis हैं फाइनाइट डायमेंशनल वेक्टर स्पेस की, तो जो इंडिपेंडेंट सेट ऑफ वेक्टर्स बनेगा वो कम से कम एट मोस्ट एन वेक्टर जरूर रखेंगे। मतलब जितने वेक्टर्स से लीनियर कॉम्बिनेशन बना के हम लोग बना रहे हैं बेसिस, उतने ही इन इंडिपेंडेंट वेक्टर आपके पास रहने वाले हैं, एटलीस्ट सॉरी एट मोस्ट रहेंगे, उससे ज़्यादा नहीं रहेंगे। अगर एन वेक्टर्स लीनियर कॉम्बिनेशन बना रहे हैं, लीनियर बेसिस बना रहे हैं, तो at most n independent vector ही रहेंगे आपके, उससे ज़्यादा नहीं रहेंगे। ठीक है, एट मोस्ट वर्ड का इस्तेमाल हो रहा है यहाँ पर, उससे ज़्यादा नहीं रहेंगे। तीन है तो तीन रहेंगे, पाँच है तो पाँच रहेंगे। ऐसे मोबाइल पे स्क्रीन देख के पढ़ने में ना आंखों में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, क्योंकि मुझे चीज़ें बहुत गौर से पढ़नी पड़ती हैं।
नेक्स्ट देखिएगा point number fourth, Let V be a vector space of a dimensional n over a field F, then any linearly independent set of n vector is a basis of V. मैंने बोला था linear independent set ही बेसिस बनाते हैं, तो n इंडिपेंडेंट वेक्टर्स है तो बेसिस बनाएंगे सारे के सारे, उसका मतलब डायमेंशन उसकी फील्ड की n रहेगी। तो नेक्स्ट देखिए V, V be a vector space of dimension n over the field F, then any subset n of vectors V generates a basis. ये उसी का उल्टा है, वो बेसिस को जनरेट करेंगे इंडिपेंडेंट वेक्टर्स, डायमेंशन n को होंगी तो, और सारे के सारे सबसेट भी उसको जनरेट करेंगे। अब देखिए इसी पॉइंट को जनरल वे में पढ़ते हैं। Alpha one alpha two alpha n be a basis of a vector space V over the field F, then every vector beta in V, कोई भी वेक्टर ले ले बीटा वी के अंदर, can be expressed as a linear combination of alpha one alpha two alpha n in n only one and linear combination तो एक्सप्रेस कर देंगे, तो केवल मात्र वो एक ही तरीका होगा, कोई दूसरा तरीका नहीं होगा उस लीनियर कॉम्बिनेशन का, ये कहना चाह रहा है। अब देखिए हम लोग कुछ और हम पढ़ने वाले हैं Theorems ऑन सबस्पेसेस। हमने Theorems ऑन सबस्पेसेस पहले पढ़ी थी, लेकिन वो Theorems ओनली सबस्पेस और वेक्टर स्पेस से रिलेटेड थी। अब जो मैं Theorems पढ़ने वाला हूं वो सभी सबस्पेसेस के ऊपर काम करेगी, जो क्या बना रहे हैं, लीनियर इंडिपेंडेंट वेक्टर्स बना रहे हैं, इंडिपेंडेंट वेक्टर्स बना रहे हैं, बेसिस बना रहे हैं, डायमेंशंस बना रहे हैं, वो सारी Theorems लूंगा। ठीक है, पहले पॉइंट, पहली theorem, let U be a subspace of a finite dimensional vector space V dimensions having dimension n। इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं, let V be a n dimensional vector space, और U कोई सबस्पेस फाइनाइट डायमेंशनल है, then U is finite dimensional and dimension of U less than equal to, सीधी सी बात है भाई वो सबस्पेस है तो उसकी डायमेंशन या तो n के बराबर होगी या n से छोटी होगी। नेक्स्ट पॉइंट, U और V two subspaces of a finite dimensional vector space V over the field F, then dimension of U plus V। अब देखिए यहां पर U और V दो सबस्पेसेस है, मैं यहां पर U और V की बजाय U और W ले लेता हूं, थोड़ा यहां पर मुझे लगता है ये मिसप्रिंट है, U और V की जगह आप U और W ले लीजिए क्योंकि V बार बार इस्तेमाल हो रहा है। इफ यू एंड, देखिए पॉइंट नंबर सेकंड की बात कर रहा हूं, if U and W be two finite dimensional vector subspaces, किसके, वेक्टर स्पेस V के, ओवर द फील्ड F। ये तो मैंने थ्योरम करवाई हुई भी आपको, यहां पे V की जगह W कर लेना भाई, U and W be two finite dimensional vector, two finite subspaces of a vector space V over the field F, dimension n है इसकी, then dimension of U plus W is equal to dimension of U plus dimension of V minus dimension of U intersection W। ठीक है, फिर से पढ़ देता हूं, U और V U and W दो सब स्पेस है किसके, एक वेक्टर स्पेस V के over the field F, then dimension of U plus W, U और W जो दो सब स्पेस लिए थे उनकी डायमेंशन का सम किसके होगा, dimension of U plus dimension of W minus dimension of U intersection W। Next देखिए point number third, U and V be two subspaces of a finite dimensional vector space V over the field F and U intersection V intersection, हमें देखिए यहां पर ऐसा करना आप, जहां पर मैं ये सब स्पेस का जिक्र कर रहा हूं वो U और W कर लेना आप, उसको V मत करना। U यहाँ पे शायद ये मिसप्रिंट हो गया तो U and W आएगा यहाँ पर भी। U and W be two subspaces of a finite dimensional vector space V over the field F, then such that U intersection W is equal to theta. Theta यहाँ पर नल वेक्टर वो पीछे पड़ कर है वो ये and alpha one alpha two dot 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 alpha m beta one beta two dot dot beta n respectively basis of किसके, U and W के। Then alpha one alpha two alpha two dot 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 alpha beta one beta two, ये भी क्या होंगी, बेसिस बनाएंगे किसका, U प्लस W के बनाएंगे। V be a finite, next point, V be a finite dimensional vector space, U and W be components of each in W in V, then dimension of V is equal to dimension of, यार ये तो वही बात होगी, डायमेंशन ऑफ V क्या होगा दोनों का, अब फाइनाइट है तो इंटरसेक्शन वाली बात यहां से निकाल दी यहां पर, क्योंकि ये दूसरे के कंपोनेंट है तो मतलब कुछ कॉमन नहीं है इन, इनके अंदर। देखिए ये पता है कहां से निकल कर आया, एक पीछे रिजल्ट पढ़ कर आया था अभी, dimension of U plus W is equal to dimension of U plus dimension of W minus dimension of U intersection W। अब U intersection, U intersection W तो जीरो हो गया क्योंकि यहाँ पर कुछ कॉमन ही नहीं है, क्योंकि एक दूसरे के कंपोनेंट है, ईच अदर कंपोनेंट। देखो यहाँ पर डिस्कस हो रहा है U and W are component of each other, मतलब दोनों में कुछ भी ऐसी कोई डिसजॉइंट नहीं है, ये दोनों के दोनों डिसजॉइंट नहीं है ना, तो यहाँ पर वहां वो वाली बातें यहाँ पर हट चुकी है। Next point number five, let V be a vector space over the field F and W be a subspace of V, the dimension, ये पॉइंट नंबर चार, पॉइंट नंबर पांच बहुत बार यूपी TGT PGT exam में पूछे जा चुके हैं और इसके रिपीट होने की संभावना है, तो ये पॉइंट नंबर पांच जरूर कर लेना। Dimension of U, dimension of V given W is equal to dimension of V minus dimension of W। ये कोशेंट वेक्टर स्पेस है, V by W है ना, ये कोशेंट स्पेस को डिनोट करता है।
Let S be a vector space of n by n real symmetric matrices, then dimension of, देखिए ये फॉर्मूला पॉइंट नंबर सिक्स काम का है, इसको याद कर लो भैया। यहां पर n की वैल्यू लिखी आ सकती है एग्जाम में, दो तीन पांच सात कुछ भी, तो n की वैल्यू को पुट करेंगे और आंसर आ जाएगा। Dimension of S is equal to n into n plus one by two, ठीक है ना, जैसे sum of n natural number n into n plus one by two होता है, ये वही कहानी है। T be a vector space of n by n real skew symmetric, वो सिमेट्रिक मैट्रिक्स था तो n into n plus one by two था, और स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स आएगा तो n into n minus one by two, ऐसे याद रखो। Point number eight, W be a subspace of a finite dimensional vector space, W be a finite dimension, dimension of W less than dimension of V होगा, पीछे पढ़ कर आए, कोई बड़ी बात नहीं है। Dimension of V is equal to n है, यानी कि n डायमेंशनल वेक्टर स्पेस है, then n plus one, then any n plus one vector in V linearly dependent होगा। अगर डायमेंशन ऑफ V अगर n आ रही है तो n प्लस वन को वेक्टर स्पेस कोई होगा तो वो लीनियरली डिपेंडेंट होगा। V be a finite dimensional vector space, W be a subspace of V, the dimension of V is equal to dimension of W, then V और W दोनों बराबर हो जाएंगे। इस बात का डायमेंशन दोनों की बराबर है तो V और W दोनों बराबर है, ठीक है, मतलब वो सबस्पेस और वो वेक्टर स्पेस दोनों एक ही बात है, कोई अलग नहीं है। चलिए अब हम बढ़ते हैं इस चैप्टर का, इस VIDEO LECTURE का तीसरे पार्ट पर, लीनियर, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ, लीनियर मैपिंग की तरफ। ये थर्ड पार्ट है, ये भी इंपॉर्टेंट है, यहां से भी क्वेश्चन देखे गए हैं और देखे जा सकते हैं, ठीक है। चलिएगा अब मैं पढ़ता हूं पहला पॉइंट लीनियर मैपिंग का। V and W be a vector space over the field F, T कोई लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन को डिनोट करता है V से W की तरफ, ठीक है जी। दो वेक्टर स्पेस है फील्ड F पर, T V to W, जैसे हम फंक्शन पढ़ते हैं ना, let x and y to set, then a let f is set to function from x to y, for each component each element x belongs to x has a unique image in y belongs to y. तो यही वही बात होती है, vector linear transformation vector space पर ही काम करती है। दो वेक्टर स्पेस लिए जाते हैं तो उन वेक्टर स्पेस से लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन किस प्रकार से डिफाइंड होती है, क्या रिजल्ट निकलता है, क्या प्रॉपर्टी निकलती है, देखिएगा। Let V and W be vector space over the field F, then T एक लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है, V से W कोई लीनियर मैपिंग बना रही है, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है, मतलब लीनियर मैपिंग मतलब लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है, तो क्या होगा? Then kernel T is a subspace of kernel T is, kernel T एक कॉन्सेप्ट होता है, डिफाइन मैंने बहुत बार पहले भी किया हुआ है, ठीक है। वो कर्नल टी जो बनेगा आपका वो सबस्पेस होगा किसका, V का। V and W be a subspace vector space over the field F, T को लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है, देन T इज इंजेक्टिव, मतलब वन वन होगी, कब होगी? Kernel T is equal to theta, theta या नल वेक्टर को रिप्रेजेंट करता है।
V and W be a vector space over the field F, T linear transformation है और कर्नल टी को कर्नल टी में ओनली एक सेट है, उसके अंदर खाली खाली नल वेक्टर थीटा आ रहा है। Then image of linearly independent set of vector is linearly independent, image linearly independent की इंडिपेंडेंट रहेगी। V and W, V vector space over the field F, T linear transformation है, then image of T is subspace of W, जो इमेज बनेगी ट्रांसफॉर्मेशन की वो सब स्पेस होगी W की। Let V and W be vector space over the field F and V is a finite dimensional and T is a linear transformation. Dimensions of kernel T plus dimension of image of T is equal to dimension of V. इसको रंग नल्टी Theorems के नाम से भी जाना जाता है। वो क्या कहती है, nullity T plus rank of T is equal to dimension of V. यहां से क्वेश्चन यूपी TGT PGT में आते रहे हैं, तो आप इस चीज को याद रखिएगा, आपके भी आ सकता है। Point number six, U and W, V and W be finite dimensional vector space of the same dimensional field over the field F. Then T is, uh, कोई linear transformation है V से W, then T is 1 2 1 1 if and only if T is on to. T 1 2 1 कब होगी, अगर T on to है तो, ऑन टू है तो 1 2 1 होगी। कंडीशन क्या है, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है, V और W क्या है, finite dimensional vector space over the field F. तो चीजों को आपस में उल्टा पुल्टा करके समझेंगे तो याद रह जाएगा। और ये सारे पॉइंट दिखने में अभी बहुत ज्यादा लग रहे होंगे आपको, लेकिन आप दो से तीन बार पढ़ेंगे तो धीरे धीरे चीजें क्लियर होंगी। दो से तीन से चार से पांच बार जरूर पढ़ना। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। Let V and W be a vector space over the field F and T को लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है V से W, तो वो इन्वर्टेबल है। Then then क्या होगा, T के पास यूनिक इनवर्स होगा, मतलब उस इन्वर्टेबल होगी तो इनवर्स जो निकलेगा ट्रांसफॉर्मेशन का वो यूनिक इनवर्स होगा। V and W vector space over the field F, linear transformation T से V से W को लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है तो इन्वर्टेबल है if and only if T is one one and onto, one one है, जैसे फंक्शन का इनवर्स कब निकलता है वन वन ऑन टू होता है, तो उसी प्रकार लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन इन्वर्टेबल कब होगी अगर वो वन वन और ऑन टू है तो। ऐसे याद रखेंगे रिलेट करके तो याद रह जाएगा। Next point, V and W vector space over the field F, linear transformation T V से W है, इन्वर्टेबल है, देन जो उसका इनवर्स ट्रांसफॉर्मेशन बनेगा वो भी लीनियर होगा, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन होगा। Clear. Next point, V and W finite dimensional vector space over the field F with dimension of V is equal to, मतलब n dimensional vector space है, डायमेंशन ऑफ W M है, then dimension of linear space किसका, L कोमा W का, सॉरी V कोमा W का, वो क्या होगी, मतलब जो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन बनेगी वी डब्ल्यू की, उसकी डायमेंशन क्या होगी, एम एन होगी।
Next point number 11, T linear transformation है वी पर, V A is a vector space, n dimensional vector space है, देन फॉलोइंग स्टेटमेंट इक्विवेलेंट। अगर आपके पास कोई लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है over the finite dimensional vector space, तो कुछ पॉइंट बता रहा हूं जो आपस में कनेक्ट होंगे। पहला पॉइंट, टी नॉन सिंगुलर होगा ट्रांसफॉर्मेशन जो होगा, टी वन टू वन होगा, ओके, ऑन टू होगा, T maps linearly independent vectors V to an independent set of vectors, T maps a basis, अब इंडिपेंडेंट वेक्टर तो बेसिस तो बनाएगा ही बनाएगा, टू अनदर बेसिस। नेक्स्ट पेज पर चलते हैं पॉइंट नंबर 12 की तरफ। T one T two are two linear transformation of vector space such that T one T two अगर आपका जीरो ट्रांसफॉर्मेशन बना रहा है then it follows that T two T one भी जीरो होगा। T one T N S be invertible linear operators on vector space V over the field F, then T inverse is invertible, T inverse का इनवर्स टी इनवर्स रहने वाला है। मतलब जैसे हम लोग, अ, मैट्रिक्स का इनवर्स निकालते थे, इनवर्स का इनवर्स फिर वही मैट्रिक्स आती थी, ट्रांसपोज का ट्रांसपोज फिर वो ए आता था। इसी प्रकार कोई आपके पास लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है तो उसके इनवर्स का इनवर्स निकालेंगे तो वो टी पर ही आ जाएगा वापस घुमा फिरा के। T S invertible, then T S का इनवर्स क्या रहने वाला है, एस इनवर्स टी इनवर्स, वही ए बी मैट्रिक्स की बात करते थे, ए बी का inverse B inverse into A inverse होता था, उसी प्रकार टी एस का inverse S inverse T inverse रहेगा। Point number 14, the necessary and sufficient condition for a linear transformation T on vector space V over the field F is to be invertible if there exists a linear transformation S on V such that TS is equal to ST is equal to I. जैसे हम मैट्रिक्स की बात करते थे ना, ए कोई मैट्रिक्स है तो उसका inverse B set to inverse of A if and only A B is equal to B is equal to identity matrix. तो वही बात है, टी कोई लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है तो उसका इनवर्स कोई एस को इनवर्स कहेंगे कब, S T S is equal to S T is equal to identity, identity transformation है, आई मतलब आइडेंटिटी ट्रांसफॉर्मेशन, मैट्रिक्स नहीं है, आई मतलब identity transformation. Point number 15, T U से वी ट्रांसफॉर्मेशन है, एस वी से डब्ल्यू ट्रांसफॉर्मेशन है, be two linear transformation, then rank of S T less than equal to rank of S, okay, rank of S T is equal to rank of T S, okay, is equal to rank of S if T is non singular. जैसे हम पीछे पढ़ के आए थे ना ए बी के अंदर, अ, सिंगुलर नॉन सिंगुलर, वही बात है। यहाँ पे टी नॉन सिंगुलर कह रहा है तो टी गायब हो गया, एस बच गया खाली। अब देखिएगा पॉइंट नंबर 16, टी यू से वी कोई लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है, suppose U has a finite dimension, okay, T is linear operator on V such that rank of T square is equal to rank of T, then kernel T is the set having only vector 0 and image of T is the set having element 0। तो ये सारे के सारे जो पॉइंट मैंने पढ़ के सुनाए हैं आपको, आप दो से तीन बार इस वीडियो को देखिएगा, ठीक है। और जो पीडीएफ फाइल मैंने आपको दी है Nitin Sharma Maths से आपको डाउनलोड करेंगे, इस पीडीएफ फाइल को आप फ्री में डाउनलोड कर लीजिए। इस पीडीएफ फाइल को दो से तीन बार जरूर देखिएगा। इस वीडियो को पहली बार में सारी बातें क्लियर नहीं हो रही है तो दो से तीन बार देखिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिएगा। बड़ी मेहनत से वीडियो तैयार किया गया है। लाइक कर दिए, अब तक लाइक नहीं किया लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन का बटन दबा देना ताकि जब भी नया वीडियो आएगा अगला आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो आपके साथ मैं तैयार हूं, आपके साथ आपकी इस लड़ाई में आपके साथ तैयार रहूंगा। इलेवन ट्वेल्थ के कॉन्सेप्ट अगर आपने पढ़ लिए तो उनको भूले ना, छोड़े ना, उनको समय अनुसार पढ़ते रहें, आपके काम जरूर आएंगे, ठीक है। तो हमने कॉम्प्लेक्स एनालिसिस के सारे इंपॉर्टेंट थ्योरम डिस्कस कर लिए है, Linear Algebra के सारे डिस्कस कर लिए। इन दोनों VIDEO LECTURES को देखने के बाद आज का वीडियो और ये पिछला वीडियो, इसके अलावा कोई वीडियो भी देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। अब linear analysis, modern algebra, number theory, इन दोनों के ऊपर जल्द ही नए वीडियोज आने वाले हैं। और बार बार फोन करके ना पूछे सर कब आएंगे, बार बार WhatsApp ना करें सर कब आएंगे। मुझे आपकी पूरी चिंता है, आपसे ज़्यादा चिंता मुझे है। जैसे ये वीडियो खत्म होगा आपके लिए नए वीडियो बनाने के लिए मैं काम पे लग जाऊंगा। तो बार बार फोन करके अपना और मेरा समय खराब ना करें, मैं आपके काम में ही लगा हुआ हूं, ठीक है। वीडियो आपको समय अनुसार मिलते रहेंगे। जल्दी मिलेंगे नई क्लास में, तब तक के लिए नमस्ते दोस्तों।